बिना संभोग के अपनी मर्जी से गर्भधारण करना। हिंदू धर्म कहता है कि प्राचीन काल में गर्भ धारण करने के लिए संभोग की आवश्यकता नहीं थी और संतान इच्छा के फ्लैट से पैदा हुए थे और बाद के युग में महिलाओं ने सिर्फ स्पर्श से गर्भधारण की कल्पना की थी। Mahabharata 12.20738 से 40। यौन कांग्रेस हे भारत के प्रमुख तब प्रजातियों को बनाए रखने के लिए आवश्यक नहीं थे। उन दिनों वसीयत के फ्लैट से संतान पैदा होती थी। इसके बाद के युग में अर्थात Treta स्पर्श से ही बच्चे पैदा हुए। उस युग के लोग यहाँ तक कि हे सम्राट यौन कांग्रेस की आवश्यकता से ऊपर थे। ये अगले युग में था Dwapara कि यौन कांग्रेस की प्रथा की शुरुआत हुई। हे राजा, पुरुषों के बीच प्रबल होने के लिए कलयुग में हे राजा पुरुष विवाह करने और जोड़े में रहने आए हैं। अनुवाद K.M. Ganguli.